पहला प्रश्न है, रामस्य में कौन सी विभक्ति है? तो तीन ऑप्शन आप लोगों के सामने आ रहा है, पंचमी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति तथा सप्तमी विभक्ति। आप लोग तीनों में से कोई सेलेक्ट करें जो सही हो, और इसका सही आंसर है षष्ठी विभक्ति, उत्तर नंबर दो। अगला प्रश्न, पिता किस मूल शब्द का रूप है? अर्थात पिता में कौन सा मूल शब्द है? पहला विकल्प है पितृ, दूसरा विकल्प है पिता, तीसरा विकल्प आपके सामने है पितर। तो कॉपी पे आप नोट करें तीनों में से कौन सा होगा, क्योंकि जब भी प्रीमियर क्लास देखें पेन और कॉपी साथ में हो। उत्तर होगा पितृ, पहला विकल्प। अगला क्वेश्चन, गच्छति में कौन सा मूल धातु है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें प्रायः गलती होती है। तो पहला ऑप्शन है गच्छ, दूसरा है गच्छ, हलंत नहीं है, और तीसरा है गम। ध्यान दीजिएगा, दो गच्छ है, एक में हलंत है, एक में हलंत नहीं है, और तीसरा है गम। तो मूल धातु बतलाना है, जिसका सही उत्तर है गम। यहाँ गलत हम लोग कभी-कभी लिख देते हैं। अगला क्वेश्चन है, गम धातु का रूप लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में लिखें। गम धातु का रूप लिखना है प्रश्न के अनुसार। पहला विकल्प है गच्छति, दूसरा है गमति और तीसरा है गच्छन्ति। तो बहुवचन में लिखना है। चलिए आप लोग सोचिए, अगर कभी ज़्यादा सोचना पड़े तो वीडियो पॉज भी कर सकते हैं। उत्तर है गच्छन्ति, तीसरा। अगला प्रश्न, अपठत किस लकार का रूप है? अर्थात लट लकार, लोट लकार, लंग लकार, रीट लकार। तीन विकल्प है, लट लकार, लंग लकार और तीसरा विकल्प है लोट लकार। तो इनमें से आप चुने कौन सा ऑप्शन होगा।
आंसर आपके सामने आने वाला है। दूसरा होगा लंग लकार, भूतकाल बोलते हैं इसको। अगला प्रश्न, बालकेशु में कौन सी विभक्ति है? शब्द रूप से संबंधित प्रश्न है, विभक्ति से भी संबंधित है। पहला विकल्प है पंचमी, दूसरा है षष्ठी और तीसरा है सप्तमी। तो कौन सा होगा? केवल विभक्ति निर्धारित करना है, वचन भी पूछ सकता है। तो आइडिया जब हमें आ जाएगा तो हम कोई सा भी प्रश्न कर लेंगे। उत्तर है सप्तमी, सप्तमी का बहुवचन है बालकेशु। अगला प्रश्न, लता शब्द का रूप सप्तमी विभक्ति एक वचन में है, मतलब कौन सा है? पहला है लताया, दूसरा है लतायय और तीसरा है लतायाम। आपको सप्तमी विभक्ति में बतलाना है एक वचन में। यहाँ दोनों पूछा गया है, विभक्ति और वचन दोनों। तो सही उत्तर है आपका तीसरा, लतायाम। अगला प्रश्न, अस्मि किस मूल धातु का रूप है? पहला विकल्प है अस, दूसरा विकल्प है तद और तीसरा विकल्प है अस्ति। आपको इन तीनों में से सही उत्तर निर्धारित करना है। यही सब क्वेश्चन आने वाले हैं आपको। उत्तर है इसका पहला अस। अगला प्रश्न, पठिष्यामि में कौन सा पुरुष है? पुरुष बतलाना है इस बार। तो यही सब प्रश्न मैट्रिक की परीक्षा में ये सभी प्रश्न आए हुए हैं और इसी के आधार पे आएगा। पहला विकल्प है प्रथम पुरुष, दूसरा विकल्प है मध्यम पुरुष और तीसरा विकल्प है उत्तम पुरुष। पठिष्यामि को बतलाना है। आमी आव आमह ये सूत्र होता है, तो आप समझें। इशारा कर दिया मैंने। उत्तर है तीन, उत्तम पुरुष। अगला प्रश्न सुधारण सूत्र से है, दान के अर्थ में कौन सी विभक्ति होती है? पहला विकल्प है तृतीया, दूसरा है चतुर्थी तीसरा है पंचमी। तो आ, सही विकल्प का आप चुनाव करें, कॉपी पे अपना लिखें, फिर आंसर जो आएगा उसे मिलान करेंगे। आ, नहीं लिख पा रहे हैं तो देखिए होगा चतुर्थी, दानार्थे चतुर्थी सूत्र होता है। क्वेश्चन, मम में कौन सी विभक्ति है? विभक्ति बतलाना है। आ रहा है विकल्प आपके सामने, पंचमी, दूसरा विकल्प षष्ठी, तीसरा विकल्प सप्तमी। तो आप देखिए मम में कौन सी विभक्ति है, किसका रूप है मम, ये नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इस पे भी क्वेश्चन प्रश्न है आगे। ये है षष्ठी का एक वचन होता है मम। अब है प्रश्न, मया किस मूल शब्द, ये जो सर्वनाम होता है किस मूल शब्द का रूप है? तो पहला है अस्मद, दूसरा है युष्मद और तीसरा है तद। आप देखें, समझें, नहीं भी आ रहा है तो इंतज़ार करें, आंसर आपके सामने आएगा। इसे कॉपी पेन पे, कॉपी पे पेन से लिख डालें। उत्तर है अस्मद। अगला प्रश्न, अंग के विकार में कौन सी विभक्ति होती है? ये सब जो सुधारण सूत्र हैं बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं आपको अनुवाद बनाने के लिए, और ये भी जो है शब्द रूप धातु रूप बिना इसके अनुवाद नहीं बनेगा। तो आइए, पहला विकल्प है पंचमी, दूसरा विकल्प है चतुर्थी, तीसरा विकल्प है तृतीया। तो आपके सामने तुरंत आंसर आएगा, अगर आप नहीं कर लेते हैं तो यहाँ से आप कर लें। उत्तर है तीसरा, तृतीया, यनांग विकारे तृतीया सूत्र होता है। अगला प्रश्न, डर के युग में कौन सी विभक्ति होती है? पहला विकल्प है तृतीया, दूसरा विकल्प है चतुर्थी और तीसरा है पंचमी। डर के योग में तो प्रायः ये आता है कि वह बाघ से डरता है, अर्थात से होती है, तो मूल रूप से तृतीया अथवा पंचमी में से चुनाव हमें करना होता है। और सूत्र होता है भीतार्था नाम भय हेतु, तो इसमें पंचमी विभक्ति होती है। अगला प्रश्न, अधिकरण कारक में कौन सी विभक्ति होती है? अधिक अधिकरण कारक में कौन सी विभक्ति है? तो पहला है पंचमी, दूसरा है षष्ठी, और तीसरा विकल्प आपके सामने है सप्तमी। आसान क्वेश्चन है, किंतु कई बार आ चुका है, इसलिए जानना जरूरी है। चलिए लिखा जाए कॉपी पे और मिलान किया जाए। आंसर है इसका सप्तमी, अधिकरण को सप्तमी भी बोलते हैं। अगला प्रश्न, साथ के योग में कौन सी विभक्ति होती है? साथ अर्थात राम के साथ सीता, मोहन के साथ सोहन, ये जो साथ है इसमें कौन सी विभक्ति होती है? पहला विकल्प है द्वितीया, दूसरा है तृतीया और तीसरा है चतुर्थी। तो आप देखें कौन सी विभक्ति होगी, ये भी सोदाहरण सूत्र से ही प्रश्न लिया गया है। सह, सह का मतलब होता है साथ, तो सह में कौन सी होती है? उत्तर है तृतीया। अगला प्रश्न, जिसे कोई चीज अच्छी लगे तो उसे, उसमें कौन सी विभक्ति होती है? अच्छा लगना अर्थात रुचना, सोदाहरण सूत्र से लिया गया है रुचि में। ऐसा भी प्रश्न आ सकता है, रुचि के साथ कौन सी विभक्ति होती है? पहला है पंचमी, दूसरा है चतुर्थी, तीसरा ऑप्शन है आपका सप्तमी। आप देखें कौन सा होता है। अगर समय ज़्यादा चाहिए तो वीडियो रोक लें, फिर आगे बढ़ाएंगे और उत्तर का मिलान करें। उत्तर आपका होगा चतुर्थी। अगला प्रश्न, लता शब्द का रूप तृतीया विभक्ति एक वचन में होता है। लता शब्द का रूप तृतीया विभक्ति एक वचन में लिखना है। आपका विकल्प आ रहा है लतायाह, दूसरा लतयाह, तीसरा लतायाम। तो देखिएगा लतायाह विसर्ग है और लतया में विसर्ग नहीं है। आप चुनाव करें, ऑप्शन का सही विकल्प सेलेक्ट करें और मिलान करें। उत्तर होगा लतया, दूसरा। अगला प्रश्न, आसन में कौन सा पुरुष है? आसन में कौन सा पुरुष है? आसन लंग लकार में आता है, यहाँ पुरुष पूछा गया है, तो प्रथम पुरुष, दूसरा विकल्प मध्यम पुरुष, तीसरा विकल्प उत्तम पुरुष। तो यहाँ आपको केवल पुरुष बतलाना है, वचन भी नहीं बतलाना है।
पुरुष केवल सेलेक्ट कीजिए, विकल्प में इसी तरह से आता है प्रश्न, तो उत्तर होगा प्रथम पुरुष पहला। अगला प्रश्न, संति में कौन सा वचन है? अब देखिए इसमें वचन बतलाना है, पुरुष नहीं बतलाना है। हो सकता है प्रश्न में पुरुष भी पूछ दे, वचन भी पूछ दे, तो सब जानना है हमें। आपका विकल्प आ रहा है प्रश्न के अनुसार एक वचन, दूसरा द्विवचन, तीसरा बहुवचन। तो आप तीनों में से सिलेक्ट करें कि संति में कौन सा वचन है। तो उत्तर है आपका बहुवचन होता है।